Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं doctor Shyama Prasad Mukherjee university update के बारे में। बतला दूं, यहाँ पर मैंने आपको बताए थे बहुत जल्द यहाँ सेकंड लिस्ट आ जाएगी, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट में जिन लोगों के नाम आते हैं काफ़ी अच्छे मार्क्स होते हैं उनके, उन्होंने यहाँ पर जो है मल्टीपल कॉलेजेस में अप्लाई किया होता है पहले से, इसलिए आप देखेंगे काफ़ी लोग एडमिशन नहीं लेते और इस चलते होता क्या है, सीट काफ़ी बच जाती है। अब सीट बच जाती है तो यहाँ पर जो है सेकंड लिस्ट भी निकालना होता है यूनिवर्सिटी को, और उस चलते आप देखेंगे काफ़ी लोगों का एडमिशन होता है यहाँ पर सेकंड लिस्ट में भी। और सेकंड लिस्ट के बाद भी यहाँ पर मल्टीपल लिस्ट अपलोड होंगी, क्योंकि यहाँ पर जो है सीट बच जाती हैं, एडमिशन काफ़ी लोग नहीं लेते। यहाँ पर अगर रांची की बात करें, झारखंड की बात करें तो बहुत सारे मेजर्स कॉलेज ऐसे हैं जिनकी फॉर्म अभी तक नहीं आई, काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं और काफ़ी बड़ा आपको चेंज देखने को मिलेगा इस साल। हो सकता है यहाँ पर कट ऑफ इस चलते आप देखेंगे बाकी कॉलेजेस की कम जाएगी जो रांची यूनिवर्सिटी के अंदर एफिलेटेड कॉलेजेस हैं। तो चलिए बात करते हैं कौन कौन सी यहाँ पर जो है कोर्सेज की आ गई सेकंड लिस्ट किसकी आएगी। उससे पहले एक और ज़रूरी बात आपको बतला दूँ, जैसे किसी ने जो है लिस्ट में नाम आया एडमिशन नहीं लिए, तो ऐसे में जो है क्या होगा, क्या एडमिशन ऑफर आपको बाद में करेंगे ये। तो देखिए अगर आप चले जाते हैं डेट में जैसे एडमिशन टाइम पे, तो सीट यहाँ पर अगर होती है तो आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। अगर बहुत दिनों के बाद जाते हैं, आप बोलेंगे फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में नाम आया था मेरा, मुझे एडमिशन दे दें आप, तो ऐसा नहीं करते वो। और जो है अगर आप जाएँ थर्ड लिस्ट में भी, सेकंड लिस्ट में भी जाएँ, तो उस टाइम पे जो है आपके पास रीज़न वैलिड होना चाहिए, जैसे मैं इन कारणों से यहाँ पर एडमिशन नहीं ले पाया था, अभी मुझे एडमिशन चाहिए, ये बातें आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पर देखिए जो है सिलेक्शन लिस्ट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है आप देखेंगे अपलोड होना स्टार्ट हो गया, काफ़ी सारे लिस्ट आ गई हैं ऑलरेडी। अभी भी कुछ ऐसा सब्जेक्ट है जिनकी यहाँ पर लिस्ट नहीं आई, थोड़ा वेट करना होगा आपको, लिस्ट जो है अवेलेबल हो जाएगी। और एडमिशन के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा डाउट्स थे, आपको डिपार्टमेंट से जाकर यहाँ पर एडमिशन लेना है, याद रखें। डॉक्यूमेंट लिस्ट भी प्रोवाइड कर दी जाती है, डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर देख लेंगे आप। यहाँ पर देखिए आप जो है मास्टर्स की बात करें तो संथाली, फिजियोग्राफी, कोठा, बॉटनी, फिजिक्स और जो है आपकी एमसीए की भी आ गई है, केमिस्ट्री, जियोलॉजी, अभी भी बहुत सारे जो है लिस्ट अपलोड होना बाकी हैं, थोड़ा वेट कीजिएगा। डिपार्टमेंट जो है ये डिपार्टमेंट पे वो रहता है, वो कब लिस्ट प्रिपेयर करती हैं और कब यहाँ पर अपलोड करती हैं, तो थोड़ा आपको यहाँ पर रुकना होगा और सब अपलोड हो जाएंगे। आप देखिए अगर आपकी है यहाँ पर तो आपको जो है डॉक्यूमेंट्स देख लेना है कौन कौन से मेंशन है यहाँ पर, और एडमिशन आप जाकर ले सकते हैं। फ़ी ज़्यादा होती नहीं, ऑलरेडी बना दिया है मैंने। यहाँ पर जनरल कोर्सेज में आप एडमिशन लेते हैं दो से तीन हज़ार रुपये मुश्किल से आपको जो है पे करना होता है सेमेस्टर वाइज। और यहाँ पर जो है क्यों इतनी कम लगती है, क्योंकि ये जनरल कोर्सेज एडेड होते हैं गवर्नमेंट से, ठीक है। और आप बात करेंगे क्या यह सिर्फ जनरल कोर्सेज के लिए है, वोकेशनल कोर्सेज के लिए नहीं, तो वोकेशनल कोर्सेज जो है यहाँ पर एडेड नहीं है, इसलिए आप फ़ी देखेंगे काफ़ी ज़्यादा उनमें लग जाता है। तो जो है दोनों में आपको डिफरेंस पता चल गया होगा। फ़ी से रिलेटेड वीडियोस लाने की बात कर रहे हो मैं, आ, सोच रहा था मैं, ठीक है, और बहुत जल्द लाऊंगा भी, ऑलरेडी ओल्ड वीडियोस अवेलेबल हैं, वो आप देख सकते हैं, पर मैं अपलोड कर दूंगा एक जिससे आपको आसानी हो। यहाँ पर जान ले जनरल कोर्सेज में दो से तीन हज़ार और जो है बाकी आपको साइट पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। होप आपको जो है अच्छा लगा होगा। Thanks for watching, best of luck.